हौलवर्ट सेला स्क्रीन प्रेजेंटिंग लायल लायल क्रोकोडायल कहानी के शुरुआत हेक्टर नाम के एक आदमी को दिखाते वे होती है जो पेशे से एक मजीशियन होता है पर लोगों का इंटरेस्ट धीरे धीरे उसमें कम होने लगाए क्योंकि लोग अब कुछ नया देखना चाते है और हेक्टर के वही पुराने मैजिक शो को देखकर अब वो बोर हो चुके है और हेक्टर ऐसे ही किसी शो में चला जाता है और उसको वहाँ से निकाल भी दिया जाता है क्योंकि किसी को भी अब उसका magic show पसंद नहीं आता पर Hector हार नहीं मानता और कुछ नया करने की सोचता है जिससे वो लोगों का दिल जीच सके इसलिए वो एक pet shop पे चला जाता है जहां वो अपने show के लिए एक pet को ढूंडने लगता है ताकि अब कुछ नया कर सके पर तब ही उसको किसी के गाने की आवाज आती है और वो उस आवाज को सुनते हुए उस जगा पहुँच जाता है जहां उसको एक छोटा सा क्रोकोडाइल देखता है जो गाना गा रहा होता है वो दिखने में बहुत प्यारा है जिसको देखकर हेक्टर को समझ आ जाता है कि अब वो कुछ नया कर सकता है जो लोगों को बहुत जारा पसंद आएगा और वो पेट शॉप से उस छोटे क्रोकोडाइल को अपने साथ अपने घर ले जाता है हेक्तर उस छोटे से क्रोकोडाइल का नाम लाईल रखता है, वो उसे गाने के लिए भी कहता है, पर लाईल को तो ठंड लगने लगी थी, ये जगा उसके लिए बिलकुल नई थी, हेक्तर समझ जाता है इसलिए वो उसको अपना सकाफ पहना देता है, जिससे लाईल को गाने लगते हैं हेक्तर और लाइल अपने शो के लिए प्रैक्टिस करते रहते हैं ऐसे ये अब बहुत दिन बीच जाते हैं अब लाइल भी थोड़ा बड़ा हो चुका था और वो दोनों अब बहुत अच्छे दोस्त बन चुके थे जिसके बाद फिर हेक्तर कई लोगों से म सक्सेस्फल जरूर होगा इसलिए वो पैसो के लिए अपना घर भार सब कुछ बेज देता है जिसके बाद जब फाइनली उन दोनों का शो होता है तो स्टेज पर हेक्तर परफॉर्म करने लगता है पर इतने सारे लोगों को एक साथ देखकर लाइल के मुझ से एक शब्द भी नहीं निकलता और वो गाना नहीं गा पाता मानो जैसे वो फ्रीज हो गया हो और अब धीरे धीरे ओडियन्स भी जाने लगी थी उनकी सारी मेहनत बेकार हो गई थी हेक्तर को पूरा भरोसा था कि वो बहुत पैसे कमाएगा और सक्सेस्फल हो जाएगा पर ऐसा कुछ न और लाइल से बहाना बना कर वहां से चला जाता है क्योंकि ना तो उसके पास खुद का घर है और ना ही पैसे और ऐसे में वो लाइल की जिम्मेदारी भी नहीं उठा सकता वो वहां से चला जाता है जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें 18 माईने बाद का सीन दिखाय ज जहां एक फैमिली हेक्टर के घर में रहने के लिए आती है जिसे उन्होंने खरीद लिया होता है मिस्टर प्रिम और मिसिस प्रिम का एक बीटा होता है जिसका नाम जॉश है जिसके बाद वो फैमिली उस घर में रहने लगती है पर एक दिन जॉश को अपने घर के उपर वाले रूम से आवाज आती है उपर जाकर चेक करता है जहां उसको एक बड़ा ग्लास का बॉक्स दिखता है जिसमें लाइल एक स्टैच्यो की तरह खड़ा होता है और उस बॉक्स पर वही लेटर लगा होता है जिसको हेक्टर ने 18 महिने पहले लिखा था कि ये क्रोकोडाइल मेरा है मैं एक मजीशन हूँ और मेरा नाम हेक्टर है और अगर आपको ये क्रोकोडाइल मिले तो प्लीज उसका ध्यान रखना अब उस लेटर को पढ़कर जॉश वहाँ से जाने लगता है क्योंकि उसको लगता है कि ये क्रोकोडाइल बस एक टॉय है जिसके बाद अब हमको अगली रात का सिन दिखाया जाता है जहाँ पर जॉश अपने नेवर की कैट के साथ अपने रूम में होता है उसको अब एक बार फिर से उपर के रूम से किसी के गुन-गुनाने की आवाज आने लगती है इसलिए जॉश वहाँ पर दुबारा चेक करने के लिए जाता है जहाँ पहुँचकर वो देखता है कि वो बॉक्स अब खाली है जिसमें पहले लाइल था और जैसे ही वो पीछे मुड़ता है उसको लाइल दिखता है जो वही पर खड़ा होता है जो असल में गाना गारा होता है वो अपने दो पैरो पर खड़ा होता है जिसको देखकर जॉश डर जाता है और जॉश को डरता देख लाइल भी डरने लगता है पर तभी जॉश की वही केट लाइल पर जपट पड़ती है लाइल भी डरा हुआ था इसलिए उसका मुँख खुला हुआ था और वो केट सीधा लाइल के मुँख में चली जाती है जिसको देख जॉश अब और भी ज़ादा डर जाता है वो लाइल के उपर गुसा करता है जिसके बाद लाइल भी डरते हुए वहाँ से भाग जाता है जॉश उसका पीछा करता है जहां वो दोनो एक जगा पर आकर रुख जाते हैं जिदर लाइल अपने मूँ से उस कैट को बाहर उगल देता है जिसको देकर जॉश समझ जाता है कि लाइल एक पैट अनिमल है जो किसी को नुकसान नहीं पहुचाएगा साथ ही जॉश इस बात से भी हैरान होता है कि उसकी बात लाइल को समझ कैसे आ रही है जिसके बात उन दोनों के बीच दोस्ती हो जाती है और वो दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश दिखाए देते हैं फिर एक दिन जॉश लाइबरी जाता है और कई सारे बुक्स में क्रोकोडाइल के बारे में इन्फोर्मेशन कलेक्ट करने लगता है क्योंकि उसको अब लाइल के बारे में बहुत को जानना होता है जिसके बात रात को लाइल जॉश को अपने साथ शेहर में गुमाने लगता है क्योंकि उसको वहां के सारी गलियों और रास्तों के बारे में अच्छे से पता होता है क्योंकि जब हेक्टर लाइल को अकेला छोड़कर चला गया था और जब लाइल को भूक लगती थी तो लाइल ऐसे ही शहर की गलियों में घूमा करता था वो डस्टमिन से निकाल कर खाना खाया करता था जिसके बाद जॉश और लाइल साथ में खूब मस्ती करते हैं वो दुनों एक दूसरी की कंपनी को बहुत एंजॉई कर रहे होते हैं जिसके बाद हम जॉश और लाइल को एक साथ टेरेस पर देखते हैं जहां वो आपस में बात करते हैं जौश लाइल को बताता है कि उसकी मॉम की डैट के बाद अब वो अपनी स्टेप मॉम और डैट के साथ रहता है उसकी स्टेप मॉम एक सेफ है जो उसका बहुत ख्याल रखती है पर अब लाइल के मिल जाने से जौश और भी ज्यादा खुश है लाइल को भी अब एक अच्छा दोस्त मिल चुका है जिसके बाद अगले सुबह का सीन दिखाय जाता है जहां उपर रूम में जोश और लाइल एक साथ सो रहे होते है और जब जोश की मॉम उसको उठाने के लिए उपर आती है तो वो जोश को लाइल के साथ सोता हुआ देखकर काफी डर जाती है वो चिलाती है जिसकी आवाज सुनकर वो दुनों उठ जाती है और वो जोश को अपने साथ नीचे ले जाती है वो कहती है कि उनके घर में इतना बड़ा क्रोकोडाइल क्या कर रहा है लाइल भी जॉश की मॉम की वज़ा से डर गया था इसलिए वो भी विंडो से नीचे भाग जाता है जिधर दूसरी ओर जॉश अपनी मॉम को समझा रहा होता है कि हमें लाइल से डरने की कोई जरूरत नहीं है हमें उससे कोई नुकसा नहीं है लेकिन उसकी मॉम उसकी एक नहीं सुनती और उसको अपने साथ घर से बाहर ले आती है वो अपने husband को call मिलाने लगती है पर जॉश के काफी समझाने पर वो जॉश के डैट को call पर कुछ नहीं बताती जॉश की मॉम काफी डर गई थी और वो अब Lyle को मारने के लिए अपने घर में दोबारा जाती है लेकिन जैसे वो अपने घर में घुसती है उसको बातरूम से किसी के गाने की आवाज आ रही होती है वो तुरंट बातरूम को जाकर चेक करती है जहां Lyle नहाते हुए गाना गारा होता है जिसे ये सब करता देख जोश की मॉम एक बार फिर से डर कर नीचे भाग जाती है जिनके पीछे पीछे लाइल भी नीचे आ जाता है और जोश की मॉम को शांत करने के लिए गाना गाने लगता है जिससे मिसेस प्रिम बहुत हैरान होती है अब लाइल उन्हें खुश करने के लिए उनके साथ डांस करता है और वो दोनों डांस करते करते मज़े मज़े में कुकिंग भी करते हैं जहां लाइल को कुकिंग करता देख मिसेस प्रिम और भी जादा खुश हो जाती है अब उन्हें भी लाइल के साथ बहुत अच्छा लगता है और उनकी सभी टेंशन गायब हो जाती है मिसिस प्रिम को भी अब विश्वास हो जाता है कि उन्हें लाइल से कोई भी खत्रा नहीं है लाइल उनको कभी नुकसान नहीं पहुचा सकता अब जोश की डैड जब रात को घर आते हैं तो वो अपनी वाइफ को इतना खुश देखकर हैरान हो जाते हैं क्योंकि पहले मिसिस प्रिम बहुत जादा टेंशन में रहती थी पर अचानक से वो अब बहुत जादा खुश है जिसके बाद हम फिर से जोश और उसकी मॉम को साथ में देखते हैं जहां उसकी मॉम ये डिसाइड करती है कि शायद अब उन्हें लाइल के बारे में जोश के डैड को बता देना चाहिए जहां वो अगले सुभा जैसे ही अपने हस्बेंड को लाइल से मिलाने के लिए उपर रूम में जाती है तो लाइल को देखकर जोश की डैड उसकी मॉम की तरह डर जाते हैं कि इतना बड़ा क्रोकोडाइल हमारे घर में आखिर करके रहा है वो अपनी वाइफ और जोश को लेकर जल्दी से नीचे भागने लगते हैं और जैसे तैसे करके नीचे आ जाते हैं उधर जब वो नीचे पहुँचते हैं तब ही उनके घर के दर्वाजे की घंटी बचती है और जैसे ही वो अपने घर के दर्वाजे को खोलते हैं वहाँ और वही Magician Hector होता है जो घर में आकर Josh के डैड को एक लेटर दिखाता है जिसमें ये लिखा होता है कि वो अपने इस घर में साल के किसी भी 15 दिन रहने आ सकता है जिसके बाद वो लाइल को पकारने लगता है और लाइल भी वहाँ पर आ जाता है हیکٹر को देखकर वो अपसेट होकर वापस उपर जाने लगता है क्योंकि देड़ साल पहले हेक्तर ने उसको अकेला छोड़ दिया था और अब उसके लिए लाइल उसे नाराज है जिस बात को हेक्तर भी जानता था पर हेक्तर को पता होता है कि वो लाइल को कैसे मना सकता है वो जोर-जोर से गाना गाने लगता है साथी में वो डांस भी करता है लाइल भी उसको गाना गाता देख उसके साथ जूमने लगता है अब लाइल की हेक्तर से नराजगी भी खत्म हो जाती है और वो उसको माफ कर देता है जिसको देख अब जॉन के डैड भी समझ जाते हैं कि लाइल किसी को भी नुकसान नहीं पहुचा सकता अब उसी रात को हम जॉश के डैड को काफी परिशान देखते हैं जो सही से सो भी नहीं पा रहे होती हैं दरसल वो एक टीचर हैं पर स्कूल में कोई भी बच्चा उनकी बात नहीं सुनता और सब उनका मजाक उडाते हैं जिस वजह से कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा उनकी इस परिशानी को लाइल भी महसूस कर लेता है और समझ जाता है कि वो किस प्रॉबलम में है क्योंकि लाइल बहुत समझदार है इसलिए लाइल एक दिन मिस्टर परिम को उपर रूम में बुलाता है और उनका confidence एक बार फिर से वापस लाने के लिए वो उन्हें उनकी पुराने pictures दिखाता है जिसमें वो जर्सी में होते हैं जो उस वक्त champion हुआ करते थे लाइल उनसे एक match fight करने को खहता है और उन दोनों के बीच एक fight होने लगती है जहां अंत में लाइल जान बूच कर हार जाता है ताकि मिस्टर प्रिम का खोया हुआ confidence एक बार फिर से वापस आ जाए होता भी वैसा ही है जिसके बाद वो अब खुलकर life को जीने लगते हैं और school में सभी बच्चों को अच्छी तरह से handle करने लगते हैं जहां सभी बच्चे अब उनकी बात भी सुनने लगे थे उधर अब हेक्टर लाइल जौश और उसकी पूरी फैमली सब साथ मिलकर खुशी से रहने लगते हैं जहां हेक्टर अपने शो के लिए लाइल के साथ प्रैक्टिस करने लगता है लेकिन उनके नेवर को इससे प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि उनके घर से रात भर गाने की आवाजे आया करती थी इसलिए एक दिन सोसाइटी में मीटिंग बिठाए जाती है जहां वो नेवर जोश की फैमली के बारे में सोसाइटी के बाकी मेंबर से कहते हैं कि ये एक शांत सोसाइटी है पर इनके घर से रात को गाने और शोर शराबे की आवाज आती है जिसको हम बरदाश्त नहीं कर सक पर तबी मीटिंग में अचानक से हेक्टर आ जाता है जो जोश की फैमिली की साइड लेने लगता है और उस नेवर की पूरी पूल पट्टी सब के सामने खोल देता है कि कैसे वो सोसाइटी के सबी लोगों के घर पर नज़र रखता है जिससे नाराज होकर वो सबी लोग वहा जादा खुश हो जाती है और अब वो दिन भी आ जाता है जब मजीशन हेक्टर ने लाइल के लिए वहीं शो और्गनाइस किया था जिसकी वो काफी दिनों से प्रैक्टिस कर रहे थे अब हेक्टर को भी लगने लगा था कि लोगों के बीच रहने से शायद लाइल का डर च हो जाता है क्योंकि उसने लाइल के लिए बहुत बड़ा शो और्गनाइस करा था पर सब कुछ बेकार हो गया और जब वो वापस आते हैं तो जू से कुछ लोग जौश के घर आते हैं जो लाइल को वाइल एनिमल समझ कर उसको पकड़कर जू ले जाने लगते हैं जिने ज जौश और उसकी फैमली रोखने की बहुत कोशिश करते हैं दरसल ये सारा किया कराया उस नेबर का होता है जो शुरुआत से उनसे चड़ता था उसी ने लाइल को पकड़वाया है जिसके बाद वो सभी लोग लाइल को भी बाकी क्रकोडाइल के साथ केज में बंद कर देत जहां जोश और उसकी फैमली उससे मिलने आती है पर उन्हें ज्यादा देर लाइल से मिलने नहीं दिया जाता और जब वो घर वापस आ जाते हैं तो हां हेक्टर जोश के पास आकर उससे कहता है कि मैं लाइल को जू से बाहर निकालूँगा जिसमें तुम मेरी मदद कर सकत हो पर जोश हेक्टर पर गुसा करने लगता है कि उसने लाइल को कैसे जाने दिया उसको रोका क्यों नहीं जोश की सभी बाते सुनकर हेक्टर को अफसोस होता है कि उसे नेवर की मदद नहीं करनी चाहिए थी पर अब वो अपनी गलती एकसेप्ट कर लेता है वो लाइल को इसलिए वो एक प्लान बनाता है कि चार बजे वो लाइल को जू से छुडवा लेगा जोश भी उसका साथ देने के लिए मान जाता है वो दोनों जू चले जाते हैं और हेक्टर वहां के सेक्योरिटी गार्ड्स को अपने मैजिक से उनी के हैंड्सकप से बान देता है और ल ऐसा ही है लाइल उसको एक बार फिर से माफ कर देता है और वो सब लाइल को छुडवा कर बाहर आ जाते हैं पर बाहर पुलिस होती है जो उनका इंतजार कर रही होती है हेक्टर लाइल और जौश को भागने को कहता है और अपनी मैजिक फॉक बॉल से हर जगा धुआ कर दे जिससे किसी को भी कुछ दिखाई नहीं देता वो वहाँ से भाग जाते हैं जहां पुलिस हैं तरको पकड़ लेती हैं वहीं दूसरी ओर जौश लाइल की सच्चाई सब के सामने लाना चाहता है कि वो कोई वाइल क्रोकोडाइल नहीं है बलकि वो बहुत अच्छा और समझ कर सकता है कि वो कोई आम वाइल क्रोकोडाइल नहीं है बलकि वो बहुत टैलेंटेड है पर स्टेज पर पहुंचकर लाइल हमेशा की तरह बहुत जादा नर्वस होने लगता है और शान्त हो जाता है जिसे जोश समझाता है कि अगर तुमको जू नहीं जाना और हमारे साथ तो आज तुमको यहां पर गाना गाकर सबको साबित करना होगा और यही वो वक्त है जब तुम सबको साबित कर सकते हो अब उस टैलेंट शो में पुलिस ओफिसर्स और जू से लोग उसको पकड़ने आ चुके होते हैं जिने देखकर अब लाइल को रियलाइज हो जाता है कि उसको गाना गाना ही होगा नहीं तो जो मेरे लिए इतना कुछ कर रहे हैं उनकी मेहनत बेकार हो जाएगी क्योंकि लाइल भी उन्हीं के साथ रहना चाता था इसलिए वो स्टेज पर पूरे कॉन्फिडेंस के साथ गाना गाने लगता है वो डांस भी करता है जिसको देख पूरे टैलेंट शो की ओडियंस बहुत जादा हैरान और खुश हो जाती है सब लाइल को पसंद करते हैं वो लाइल की बहुत तारीफ करते हैं क्योंकि उन्होंने या फिर किसी ने भी ऐसा पहले कुछ देखा ही नहीं होता है उधर उस शो में जोश के मॉम डैड में पहु कर दी थी कि वो अपने घर में एक वाइल क्रोकोडाइल को इल्ली गली रख रहे हैं जो सब के लिए बहुत नुकसान दायक हो सकता है इसलिए उसको जू भेजा जाए उधर अब जैसे ही जज अपना फैसला सुनाने वाला होता है तब ही वहाँ पर मैजीशन हेक्टर आ जा जोश के फैमली बहुत खुश होती है और वो ये केस जीट जाते हैं उनका नेबर एक बार फिर से हार गया था जिसकी बाद फिर लाइल जोश के फैमली के साथ रहने लगता है जहां वो सब खूब मस्ती करते हैं वो सब साथ बाहर घूमने जाते हैं हेक्टर भी उनके ही पर खत्म हो जाती है हम उमीद करते हैं कि लाइल लाइल क्रोकोडाइल की कहानी आपको पसंद आई होगी फिलहाल तो आज की वीडियो में बस इतना ही